हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushant आपका इस चैनल में स्वागत करता हूं। आज हम देखेंगे how to ask for clarification. देखिए, ऐसा बहुत बार होता है कि सामने वाले इंसान ने कुछ कहा है लेकिन आपको वो ठीक तरीके से बात समझी नहीं है, या फिर ऐसा क्लासरूम में भी हो सकता है कि टीचर पढ़ा रही है लेकिन आपको मतलब एज अ स्टूडेंट वो बात समझ में नहीं आई है, तो आपको क्लैरिफिकेशन के लिए पूछना पड़ता है। आपको पूछना पड़ता है कि एक बार फिर से समझाइए या फिर मैं समझा नहीं। इसे इंग्लिश में कहने के अलग-अलग तरीके हैं। तो आज यहाँ पे हम 18 प्लस एग्जाम्पल्स ऐसे देखेंगे कि आप क्लैरिफिकेशन के लिए किस तरीके से पूछ सकते हो। दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक विशेष रूप से ध्यान रखा गया है कि ये video जो है ये मैंने आपको ट्रांसलेशन मतलब हिंदी में और मराठी लैंग्वेज में आपको ट्रांसलेशन स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है, ठीक है। और ये पूरा video मैं आप, मैं आपको एक्सप्लेन करके बताने वाला हूँ, इसलिए चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए, कम से कम 10 मिनट में आप ये सभी शब्द इंग्लिश के अच्छे तरीके से बोल सकते हो। video को एक बार देख लीजिए, अगर फिर से समझ में ना आए तो एक बार फिर से आप देख सकते हो ताकि आपकी रिवीजन हो जाए। video को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। video का पार्ट 1 Listening the conversation, मैं आपको पहले पढ़कर सुनाऊंगा, उसका एक्सप्लेनेशन दूंगा और सेकंड पार्ट में आप वो शब्द मेरे साथ रिपीट करेंगे। चलिए, पहला part listening the conversation with discussion. अभी देखिए, कुड यू एक्सप्लेन दैट, जो लड़का बोल रहा है कुड यू एक्सप्लेन दैट, उसका मतलब क्या होता है हिंदी में, क्या आप उसे समझा सकते हैं। मतलब किसी ने कुछ एग्जाम्पल आपको सम-, समझाया हुआ है, वो आपको ठीक से समझा नहीं है और आपको उसे पूछना है कि क्या आप उसे समझा सकते हैं, या फिर मराठी में तुम्ही ते स्पष्ट करू शकता का किंवा तुम्ही ते स्पष्ट करू शकाल का। इसलिए वही सेंटेंस अगर आपको इंग्लिश में बोलना है तो आप बोलोगे could you explain that, could you explain that. अभी देखिए दूसरा एग्जांपल ले, ले लेते हैं आपके लेफ्ट साइड में स्क्रीन पे, व्हाट डू यू मीन. आप हिंदी में बोलोगे आपका क्या मतलब है, आपका क्या मतलब है। मराठी में तुमचा अर्थ काय आहे, तुमचा अर्थ काय आहे। यही सेंटेंस जब आपको इंग्लिश में बोलना है तो आप बोलोगे what do you mean, what do you mean. चलिए यहाँ पे दो एग्जांपल्स देख लिए, नेक्स्ट देखेंगे क्या है आपके राइट साइड में, what does this word mean, what does this word mean. अभी ये आपको कब यूज करना है, जब आपको बोलना है इस शब्द का क्या मतलब है, इस शब्द का क्या मतलब है। अगर आपको ये बोलना है तब आप इंग्लिश में वो सेंटेंस बोलोगे। मराठी में यही इसका अर्थ होता है, या शब्दाचा अर्थ काय आहे, या शब्दाचा अर्थ काय आहे। यही वाक्य इंग्लिश में आएगा तब वो कुछ इस प्रकार बनेगा, what does this word mean, what does this word mean. चलिए नेक्स्ट, क्या आप मुझे एक उदाहरण दे सकते हैं? मतलब सामने वाले ने आपको सिखाया है, कुछ ना कुछ बात की है, लेकिन आपको एक एग्जाम्पल चाहिए, उदाहरण चाहिए, तब आप बोलोगे क्या आप मुझे एक उदाहरण दे सकते हैं? मराठी में आएगा तुम्ही मला एक उदाहरण देऊ शकता का? तुम्ही मला एक उदाहरण देऊ शकता का? अब यही सेंटेंस आपको इंग्लिश में बोलना है तो आप बोलोगे can you give me an example, can you give me an example. अभी दोस्तों खाली समझ लीजिए, जब रिपीट करेंगे ना हम तब आपका प्रोनाउंसिएशन और क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अभी बस समझ लीजिए video को। मैं उसे समझ नहीं पाया, मैं उसे समझ नहीं पाया, या फिर मला ते समजले नाही, मला ते समजले नाही। इसको आप इंग्लिश में जब कन्वर्ट करोगे तब होगा I didn't catch that, I didn't catch that. अभी यहाँ पे देखिए डिड और एन एपोस्ट्रोफी टी है, तो इसका मतलब होता है I did not catch that. उसको शॉर्ट कॉन्ट्रैक्शन किया हुआ है, इसलिए हम बोल रहे हैं I didn't catch that, I didn't catch that. अभी आपके लेफ्ट साइड में आ जाइए। वह कैसे काम करता है, वह कैसे काम करता है, यही मराठी में आएगा ते कसे काम करते, ते कसे काम करते। अभी यही सेंटेंस अगर इंग्लिश में बोलना है तो बनेगा how does that work, how does that work. एकदम सिंपल तरीके से हम समझ रहे हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल, मेरी समझ में नहीं आया, मेरी समझ में नहीं आया, या फिर मला कळले नाही, मला कळले नाही। यही सेंटेंस जब इंग्लिश में बनेगा आई डिड नॉट अंडरस्टैंड, या फिर I didn't understand, I didn't understand. Next example, क्या आप इसे दोबारा कह सकते हैं, क्या आप इसे दोबारा कह सकते हैं, म्हणजे तुम्ही पुन्हा सांगू शकाल का, तुम्ही पुन्हा सांगू शकाल का। इंग्लिश में बनेगा can you say it again, can you say it again. Next example, क्या आप अधिक धीरे बोल सकते हैं, क्या आप अधिक धीरे बोल सकते हैं। मान लीजिए कोई आपसे बात कर रहे हैं और वो बहुत स्पीड में बात कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि वो धीरे से बोले, तब आपको ये सेंटेंस का उपयोग करना जरूरी है। आपण अधिक हळू बोलू शकता, आपण अधिक हळू बोलू शकता। इंग्लिश में आएगा could you speak more slowly, could you speak more slowly. अभी नेक्स्ट सेंटेंस, मुझे यकीन नहीं है कि आप क्या कह रहे हैं, मुझे यकीन नहीं है कि आप क्या कह रहे हैं, या फिर तुम्ही काय म्हणत आहात याची मला खात्री नाही, तुम्ही काय म्हणत आहात याची मला खात्री नाही। इंग्लिश में बनेगा ये सेंटेंस I am not sure what you are saying. I am not sure what you are saying. अभी देखिए, क्या आप उस भाग को दोहरा सकते हैं? कुछ छोटा-छोटा पार्ट्स होगा और आपको ऐसा लग रहा है कि बस आपको एक पार्ट वापस सामने वाले ने रिपीट करना है, तब आपको ये सेंटेंस यूज करना है। क्या आप उस भाग को दोहरा सकते हैं? आपण तो भाग पुन्हा करू शकता? आपण तो भाग पुन्हा करू शकता? इंग्लिश में कुछ इस कर, इस कदर बनेगा, Could you repeat that part? Could you repeat that part? क्या आप इसे मेरे लिए स्पष्ट कर सकते हैं? क्या आप इसे मेरे लिए स्पष्ट कर सकते हैं? तुम्ही माझ्यासाठी ते स्पष्ट करू शकता का? तुम्ही माझ्यासाठी ते स्पष्ट करू शकता का? Can you clarify that for me? Can you clarify that for me? ठीक है, अगर आपको बात समझ में नहीं आ रही है, थोड़ा सा स्पष्टीकरण चाहिए मतलब, है ना, तब आप उसको और क्लैरिटी के लिए कुछ इस प्रकार तीनों लैंग्वेज में पूछ सकते हो। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल। फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी मेहनत पसंद आ रही है तो प्लीज़ इस video को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल, क्या कहा? अभी ये आपको कब बोलना है? जब सामने वाले ने कुछ कहा है लेकिन आपने वो ठीक से सुना नहीं है, तब आप बोलोगे क्या कहा, या फिर तुम्ही काय बोललात, तुम्ही काय बोललात। इंग्लिश में आएगा what did you say, what did you say. मैंने वह बिल्कुल नहीं सुना। सामने वाले ने कोई बात बोली हुई है लेकिन आपने वो सुनी नहीं है, तब आप बोलोगे मैंने वह बिल्कुल नहीं सुना। मी ते नीट ऐकले नाही, मी ते नीट ऐकले नाही। इंग्लिश में इसका ट्रांसलेशन हो जाएगा I did not quite hear that, I didn't quite hear that. फिर से एक बार, I didn't quite hear that. अभी दोस्तों नेक्स्ट एग्जांपल, क्या आप उसे तोड़ सकते हैं? क्या आप उसे तोड़ सकते हैं? अभी यहाँ पे तोड़ने का मतलब यहाँ पे अलग बताया गया है। सामने वाले ने बहुत लंबी कोई चीज़ कही गई है और वो आपको ठीक से समझी नहीं है, तो आप चाहते हैं कि वो उसको ब्रेक करे, मतलब उसे थोड़ा-थोड़ा पार्ट्स में तोड़े और फिर आपको समझाए, तब आप ये सेंटेंस का उपयोग कर सकते हो। तुम्ही ते खंडित करू शकता का? तुम्ही ते खंडित करू शकता का? इंग्लिश में बनेगा could you break that down, could you break that down. Next example, क्या आप इसे दोबारा समझा सकते हैं? क्या आप इसे दोबारा समझा सकते हैं? तुम्ही ते पुन्हा स्पष्ट करू शकाल का? तुम्ही ते पुन्हा स्पष्ट करू शकाल का? इंग्लिश में बनेगा could you explain that again, could you explain that again.
अभी दोस्तों नेक्स्ट एग्जाम्पल, ये अपना लास्ट एग्जाम्पल है। क्या आप मुझे समझने में मदद कर सकते हैं? क्या आप मुझे समझने में मदद कर सकते हैं? तुम्ही मला समजून घ्यायला मदत करू शकता का? तुम्ही मला समजून घ्यायला मदत करू शकता का? यही सेंटेंस इंग्लिश में कुछ इस प्रकार बनेगा। Can you help me to understand? Can you help me to understand? तो देखिए दोस्तों, ये टोटल 18 एग्जाम्पल्स है जो हमने यहाँ पे डिस्कस किए हुए हैं। आप इसमें से कोई भी यूज़ कर सकते हैं आपकी ज़रूरत के हिसाब से। अभी इसको बोलने की प्रैक्टिस करनी है। चलिए आप मेरे पीछे रिपीट करोगे। यहाँ पे मैं ये सेंटेंस रिपीट करूँगा, आपको थोड़ा सा वक्त मैं दे दूंगा, वहाँ पे आपको रिपीट करना है, ठीक है। चलिए, इससे क्या होगा, इससे दस मिनट, 10 से 15 मिनट के अंदर आपकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी और आप आसानी से ये शब्द, ये वाक्य कहीं भी यूज कर सकते हो। चलिए, व्हाट डू यू मीन, अभी आप रिपीट करिए। Could you explain that? Can you give me an example? What does this word mean? How does that work? I didn't catch that. यहाँ पर आप I did not catch that इस सेंटेंस का भी उपयोग कर सकते हो, दोनों सेम ही है, ठीक है। Can you say it again? I didn't understand. आप आई डिड नॉट अंडरस्टैंड ऐसा भी बोल सकते हो। I am not sure what you are saying. Could you speak more slowly? Can you clarify that for me?
Could you repeat that part? I didn't quite hear that. What did you say? Could you explain that again? Could you break that down? Can you help me to understand? तो दोस्तों, इस 15 मिनट में आपने देखा है कि हमने 18 लैंग्वेज 18 सेंटेंसेस की प्रैक्टिस की है और उसका ट्रांसलेशन हिंदी इंग्लिश में भी देखा हुआ है, हिंदी और मराठी और इंग्लिश में भी देखा हुआ है। इसी तरह मैं अलग-अलग वीडियोस बनाता हूँ, कॉन्वर्सेशन के भी वीडियोस बनाता हूँ, जहाँ पे आप डायरेक्टली कॉन्वर्सेशन में प्रैक्टिस कर सकते हो, आपको किसी साथी की भी ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है, आपको किसी भी साथी की ज़रूरत नहीं है। आप बस मोबाइल पकड़िए, video देखिए और उसके साथ प्रैक्टिस करिए। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले video में, तब तक के लिए good bye, thank you and take care. एक छोटी सी request, please subscribe the channel. Thank you.